सिदय कामाला माध्ये राजितम निर्विकल्पम् सद सद खिल भेदा आती तमेक स्वरूपम् प्रकृति विकृति शुन्यम् नित्यमानन्दमूर्तिम् विमलपरमहं सम् रामक्रिष्णं भजामहा विमलपरमहं सम् रामक्रिष्णं भजामहा क्रयशीत्युत्तर अष्टादश शततमवर्षस्य दिसेंबर मासस्य चतुर्विम्षह दिनांकह मार्गशीर्षक्रिष्ण दशमी सोमवासरह समयह प्रातस्तनं नववादनं परमहं सह मास्टरेन सह देवदारु विक्षानां वने वदन्नस्ति एतद्धिनम् मास्टरस्य गुरुग्रुह वासस्य एकादशंदिनम् शैत्यकालह सूर्योदयह इदानीम् भवन्नस्ति गंगायाम् ओघह आगतह अस्ति सा उत्तरवाहिनी प्रवहंती अस्ति परमहं सस्य साधनस्थल भूतह सह बिल्व व्रिक्षह अनति दूरे दृष्यमानह अस्ति परमहं सह पूर्वाभि मुखं उपविष्य मास्टरं ब्रमह ज्ञान विषये वदन्नस्ति ब्रमह ज्ञानम श्री रामक्रिष्णह निराकारदेवह अपि सत्यह साकारदेवह अपि सत्यह तोता पुरिही मह्यं सचिदानन्द ब्रमह विषयकं उपदेशं यक्षतिस्म सहा वदतिस्म ब्रमह अनन्त सागरवत। सागरे उपरी अधहा वामतहा दक्षिनतहा सर्वत्र जलंभवति तथायेव ब्रमह चलन रहितं महाकारण जलं। तस्मिन यदा चलनंभवति तदा तरंगाह भवंति तदा स्रिष्टिस्थिति प्रलयाह भवंति इति अपिच सहा वदतिस्म विचारह यत्र स्थगितहा भवति तदेव ब्रमह उदाहरनार्थम कर्पूरह कर्पूरस्य ज्वलनानंतरम किमपि नशिष्यते भस्मनह चिन्हमपि नशिष्यते इति ब्रमह वांग्मनातीतम कापि लवन पुथलिका समुद्रस्य गाधताम गवेशितुम गतवती गमन समनंतरमेव सा समुद्रे लीना अभवतु अतह समुद्रस्य गाधता विशये वक्तुम् सा प्रत्यागंटुम् नशक्तवती रुषयह कदाचित रामम अवदन् हे राम भरद्वाजादयह रुषयह त्वाम अवतार पुरुषह इतिवदे युहु किन्तु वयं तथा नवदामह वयं शब्द ब्रम्हनह उपासनं कुर्वंतहस्मह अस्मभ्यं मनुष्य रूपं नावश्यकं इति रामह प्रसन्नह भूत्वा तैही दत्ताम पूजाम स्वीकृत्य प्रगतवान किन्तु नित्यम लीलाच समान तत्वस्य द्वे मुखे ये तत्त मया पूर्वं सूचितवत्त अट्टह सोपान पंटिहिच इव सच्चिदानंदह ईश्वर देवता मनुष्यादि बहुविधरूपैहि क्रीडती कथम सच्चिदानंदह मनुष्यरूपैनक्रीडती इति जानासिवा विशालायाम अट्टालिकायाम पतितम वृष्टि जलम नालिकाद्वारा बहिहि आगच्चती इव सच्चिदानंदह एव मानवद्वारा बहिहि आगच्चती रामह अवतार पुरुषह इति केवलं भरद्वाजादि द्वादश रिशयह अभिज्ञातवंतह अवतार पुरुषं सर्वे अभिज्ञातुम नशक्णुवंति सच्चिदानंदह एव अवतार रूपेण आगत्य ज्ञानं भक्तिम्च उपदिशती अस्तु ममविशये तव भिप्रायह कहा पूर्वं ममपिता यदा गयाम गतवान आसीत तदा रगुवीरह तस्य स्वप्ने आगत्य अहम तव पुत्र रूपेण जाये इति उप्तवान इति तदर्थम् ममपिता हे भगवन अहम कष्चन दरिद्रब्राम्हनह तव सेवाम कर्थुम् अपी मयान शक्येत इति उप्तवान इति तदा रगुवीरह तद्विशये त्वम् किंचिदपि माचिंतय एतत सर्वं कामपि बाधाम्विना प्रचलती इति उप्तवान इति मम सोधरी हृदयस्य माता ममपादव गंधपुष्पादि भिही पूजयतिस्म कस्मी स्चित दिने अहम तस्याहा शिरसी ममपादम स्थापितवान तव मृत्य हु काश्याम भवती इति ताम सूचितवान और स्चित प्रचलती इति जब अधिस Gender